नमस्कार चक्रव्यू में आप सभी दर्शकों का स्वागत है मैं हूँ आपके साथ मुकेश राजपूत और चक्रव्यू में हमारे आज के महमान है अपने बहुत अच्छा काम किया था कि जो पंचायते हैं उसमें पंच सरपंच पढ़े लिखे हों बहुत अच्छी बात थी वहावाई लूटी आपने प्रदेश में इनी देश में भी नाम हुआ अब पंचों को आप अठनी नहीं दे रहे हैं अधिकारियों के मारफती दे रहे हैं क्यों अलग अलग चरण हैं हमने कोई नया कानून नहीं बनाया पुराना कानून है कि दस लाग तक का पैसा सरपंच खुद खर्च कर सकते हैं और दर लाग ते जहां अधिक होता है मां डिपार्टमेंट बीच में आ जाता है सरपंच की सहमती से ही काम करता है लेकिन उसकी टेंडरिंग और प्रोसेस करने का काम जो है वो पंचायत राज विभाग का जो इंजिनिंग विंग है उसके हाथ में आ जाता है पहले हमने सिक्सित पंचायते बनाई फिर हम सक्सम पंचायतों की तरफ बढ़ रहे हैं सिक्सित से सक्सम के दो हिस्से हैं एक है उनकी कैपेस्टी बिल्डिंग और एक है संसाधन देना संसाधन देने के बारे में हमेशा मैं मानता हूँ कि जितने संसाधन स्टेट के हिसाब से होने चीए बहुत लिमिटेड है मेरे पाथ 6207 पंचायत है मेरा बजट 2000 करोड का है بारा سو کروڑ रुपया सीधा पंचायतों को जाता है कुछ केंदर सरकार का पैसा है कुछ हमारा पैसा है आठ सो क्राट रुपया मुख्यों मंतरियों की घोष्णाव में से जाता है इसलिए सीधा जाने वाला पैसा जो है वो रासी और ये दोनों भी जोड़ने तो 627 पंचायतों में 2000 कोर्ट रुपया महमूली पैसा है इसलिए पहला काम अब हम कर रहे हैं कि नाबाड से पैसा मांग रहे हैं आने वाले कुछ वरसों के लिए 5000 कोर्ड साइथ 1000 कोर्ड इस साल से सुरू करेंगे और ग्रामिन विकास तेजी के साथ हो ये हमारा प्रारंभिक लक्षे है तो उसके लिए मैंने कहा कि पहला काम किया सिक्षित पंचायत दूसरा काम करने सक्सम पंचायत एक तो हमने रोतक विस्विद्याले, हिसार विस्विद्याले, हमारे खानपूर महिला विस्विद्याले, कुरुक्षेतर विस्विद्याले, हिसार में में एच एउ में भी, गुरू जंबेसवर में भी, एच एउ में भी, तीन महिने का सर्टिपिकेट कोर्स पंचायतों के शुरू किया है, क्योंकि सरपंच और उपर के जो जनपरती ने दी है, वो सारे दायतों क्योंकि उसको अकाउंट भी रखना होता है, उसको चेक पर हस्ताकसर भी करने होते हैं, उसकी सब चीजों की लाइबिलिटी है, उसको उसके इसाब से सक्सम बनाएं एक, तो दूसरा भारतीय जनता पारटी में हैं उनमें अप उच्छुरैंड न का अरक्षन देलाने की बात राजस्तान में अटल विहरी वाजबे जी के नेतरतों में जब सरकार थी उसी समय आस्वासन दिया उसी समय आरक्षन दिया मद्य प्रदेश में भारती जनता पार्टी ने दिया दिल्ली में भारती जनता पार्टी ने दिया और डंके की चोट पे मैं कह रहा हूँ कि जितना अच्छे तरीकी का और कानून बना कर दिया तो मनहोर लाज जी ने दिया भारती अंता पार्टी की सरकार ने आरक्षन दिया तब यो कोट में अटकाऊ है? कोट में अटक ना एक अलग भी शाय है. कोट में तो दुनिया के भर के सभी कारणोन आजकल चेलिंज के चेटर में आदे हैं है। उन्होंने जो NCBC कमिशन था उसकी नाके बाद दिया उसकी नाके बाद दिया इतना ही पाप नहीं किया उन्होंने उनकी नाके बाद दिया और उनकी नाके बाद क्यों दिया इसका कोई लोजिक नहीं दिया इसलिए कांग्रेस पारिटी जो बीजबो कर गई थी उसको हमको हुआ हमने बिल्कुल कानून सम्मत तरीके से और सब तरह से विचार करके और जैसी समाज की अपेक्षा थी वो हुड़ा साब तो बड़े सरमाते से हुए उनको विशेश कटेगरी में डाल कर गए थे हमने स्पेशल कटेगरी की बजाए बी सी सी में लोगों की अपेक्षाओ के अनुरूप आरक्षण दिया और फिर अगर वो हाई कोट में उसको चुनोती दी गई तो जो समाज ने कहा जगदी धनकरजी समाज की अपेक्षा के हिसाब से उसकी पैरवी करने के लिए वकिल खड़े किये हैं मैंनि सरकार की नियत और आपकी जो सरकार है आपकी जो सरक करते हैं आपकी सरकार के लेकिन आपकी पारटी में बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो इसको लागू नहीं होने देना चाहते और यह बयान भी आये हैं आप कहेंगे तो नाम के साथ बता देंगे कि डंडे के बल पे आरक्षण नहीं मिलेगा देखिए आपको प्रसंसा करनी चा केवल साथ लोग जाट समाज से आते हैं मैं उन समस्त विधायकों की जो हमारे साथ हैं चालिस हैं उनकी प्रसंसा करना चाहता हूँ जिन्हों ने एक सारे पर पार्टी के पांच मिनिट में जाट समाज को अरक्षण दिया और समस्त जाट समाज ने उनका रेड़ी होना चा कि इस हाउस में उन्होंने बिना किसी बहस के जैसा सरकार ने प्रारूप रखा और सरकार ने प्रारूप वो रखा जो साट समाज के चुनीदा लोगों ने कहा उसको पारित किया इसलिए उनके प्रति ऐसान बना चाहिए आगे जाकि यह चैलेंज होगा कोट में जाएगा जो लोग आपने जो अपने गले का साप था वो डाल दिया जिदीश्री के गले में जितने कानून विदों के माध्यम से जो बेहतरतम ड्राप्ट हो सकता था उस ड्राप्ट को विधान सभा ने पारित किया है और इसलिए मुझे सत प्रतिस्त लगता है कि नियायले में भी या नहीं मिलेगा नियायले की बात है आप टिपणी नहीं कर सकते हम नहीं कर सकते लेकिन जाट अंदोलन के दौरान जो हिंसा हुई उसमें जो लोग जेलों के अंदर गए उसको लेकर लगातार धरने परदशन हो रहे हैं आपकी सरकार की फजीयत आप ही का जाट समाज कर आप जो रवएया है धुलमुल है कभी आप मौावजे की राशी बढ़ा देते हैं कभी कहते हम छोड़ देंगे कभी कहते कानून अपना काम करेंगा करना क्या है या आपको पता है देखिए सरकार बहुत सौवेद अंसील है सरकार खुले मन से काम कर रही है इसको तीन कि जिनके उपर जो जिनोंने कोई उपदरों में सामिल हुए समाज में भी कहा कि उपदरों है और जो उपदरों में सामिल हुए और जिन पर गंभीर किसम के केस बने है ये तीन अलग लग चीज़े हैं तीनों को अलग लग रखी है आरेक्षन क्या जो अंदोलन है चार सो स से काम कर रही है आप पहले तो कहते थे कि जो लोग मारे गए वो पद्रों मचा रहे थे उसके बाद दवाब में आकर आपकी सरकार ने नौकरिया माँटी नौकरियों में पता लगा कि नौकरियों में भी खेल कर दिया आपने पकी नौकरी देने के बजाए आपने डी सी पूर्वक मानते वे सबको मौहवजा दिया जाए, हर एक के घर दक मौहवजा दिया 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 पिर यह हुआ कि उनको नोकरी दे दी जाए तो उनको डीशी रेट की नोकरी ओफर कर दी जए और सरकार इस बारे भी खुले मन से है, क्योंकि यह सब डीशी रेट की नोकरी से या कच्ची नोकरी से पक्की रोकरी का एक अपना रास्ता है, समाज भी इसको समझता है, कई बार वो समय के साथ पूरा होता है। जो नोकरी मिलती है, पहले एक प्रोविजन होता था, कि जिनके नोकरी करते करते पुत्र मर जाते वो पिता मर जाते थे, उनके पुत्रों को परीजनों को नोकरी मिलती थी। इसलिए मैंने का आज हम नोकरी दे रहे हैं, सब को दे रहे हैं, और सरकार इसमें से खुले मन से है कि किसी प्रोसेस के साथ वो उस रास्ते पर जाएं, इस वीशे में भी सरकार का खुला मन है। यह बात नमबर दो, बात नमबर तीन, मुकद में मैंने कहा तीन प्रकार के हैं, उसको समझना चाहिए, मेडिया भी समझेगा, समाज भी समझेगा, सरकार की तरफ से भी मैं इस बात को क्लेर करना चाहता हूँ, आज की चक्र जो में। एक हैं जो अंदोलन के मुकद में हैं, सरकार सब के प्रती खुलेवन में हैं, बहुत सारे वापिस हो गए हैं, सब को वापिस करने की पूरी तैयारी में हैं। मालनो किसी के घरक पर कोई अटेक करने चले गें, किसी दुकान को जला दिया गया, जो व्यक्तिगत मुकद में हैं, व्यक्तिगत लोगों ने वापिस लेने होगे हैं। उसमें सरकार भूभी का अदा करने की स्थीति में उस परकार से नहीं है. तीसरी, जार समाज के सुप्रीम कोट में प्रैटिस करने वाले वकील है, डिटारेड जजिज भी है, हाइक कोट में काम करने ओले लोग भी है कोई बी मुकदमा जो सी बी आई ने रिजिस्टर कर लिया है वो अब कभी भी वापिस नहीं होता है चोकि सरकारे बदलती रहती है एक मिनट समझने सुने दीजिए समाज को आपके चैनल से जाएगा तो अच्छा होगा लेकिन ये जो साफ कोई है ये उस वक्त नजर नहीं आती है जब आप धरनों पे आपके नेताओं को भेज़ते हैं जादा अच्छा होगा कि ये समझना कि ये वापिस नहीं हो सकते कि मालो आज हमने कांग्रेस के लोगों के खिलाप मुकदमे सी वी आई में भेजे कल कांग्रेस की सरकार सेंटर में आगी तो क्या वो वापिस ले लेगी तो सर्वोच कोई भी मुकदमा वापस नहीं लिया जा सकता इस बात को समझना चाहिए हमारे समाज को भी समझना चाहिए सब परबुद लोगों को समझना चाहिए और जाट समाज के जितने भी परबुद लोग हैं जो जुडिशरी से रिटायर हैं जो बड़े बड़े वकील हैं उन्हो के हों वो गुम्रा करके ऐसे सब्स बाग दिखाते हैं कि जनता सडकों पर आ जाती है उसमें से कुछ उपद्रवी तर तो हरियाना को जलाने लगते हैं और यह जो आप साफगोई की बातें चक्रवियू में बता रहे हैं यह उस वक्त आप बोल नहीं पाते हैं दवाब रहता है जनता का एक छोटा सा हम कोमर्शेल ब्रेक ले रहे हैं बहुत ही बेनास तरीके से बेबाग तरीके से आज उपी धनकर चक्रवियू में ہے बहुत सारी चीजें एसी हैं जो जाट समाज को समझनी हैं हमारे समाज को समझनी हैं और यह जो कह रहे हैं आज दिल से कह रहे हैं और सच्चा ही कह रहे हैं उसके बाद जो निर्ने होगा वह आपको लेना है एक ब्रेक के बाद वापिस हाजिर हो रहे हैं आपके फिवरेट कारेकरम चक्तर व्यू अप सभी दर्शकों का एक बात फिर स्वागत है ओप इधंकर साब cabinet minister हर्याना के आप कभी चक्रवीव में स्वागत है अब अपनी साफगोई के लिए और बेंदास अंदाज के लिए जाने जाते हैं पहचाने चक्रवियू में ब्रेक में जाने से पहले जो आप बाते बता रहे थे, मुकदमों की बाते हम बता रहे थे, जिसके तीन प्रकार होते हैं, वो मुकदमें जो किसी और ने की हैं, इंडिविज्वल तोर पर आपकी सरकार वापस नहीं ले सकती, वो नोकरी जिसकी बात विपक्ष कर रहा है कि आपने सरकारी नोकरी देने का वादा किया था, वो आप लोग नहीं दे सकते हैं, मैं चाहूंगा एक बार इसको फिर से आप दोरा दीजिए, आप उसको गल्त एक समय काल है, अंतराल है, कुछ स्थान ऐसे हो सकते हैं कि कुछ सारी, बहुत सारी नोकरियां ऐसी हुई हैं पहले कि जो समय के साथ पक्के की तरफ जाती हैं, इसलिए सरकार इस विशे में ओपन है, यह सरकार ने इस पर फुल स्टोप ने लगाया है, आज जो दे सकते हैं वो दे रहे हैं, समय की प्रोसेस में सरकार उस रास्टे पर भी उस रास्टे पर जाट नेता हैं, लेकिन आज जाटों की तरफ से सवाल मैं आपसे पूछूँगा, आप मुझे यह बताईए, जिन लोगों को आप नौकरी दे रहे हैं, वो नौकरी कच्ची है, अभी क्योंकि आरक्षन का आप कहें की प्रेशर है, हर्यानवी में कहें तो डंडा है, लोग जगा जगा धरने पर बैठे हैं, आप जो मांगे बोलते हैं, मान लेते हैं, कल को जब कारिकरम नॉर्मल हो जाएगा, आप उनको निकाल देंगे, इसकी क्या गरेंटी नहीं है, बिल्कुल ऐसा सोचने की आउशकता नहीं है, क्यों ना सोचें, बिल्कुल बिल्कुल, ऐसा बिल्कुल मत सोचिए, सरकार जो बात बोलती है, कितने भी तरहें के आप अगर ऐ एक सेकंड के लिए, उस समय पच्छी सजार देते हैं, फिर लाक देते हैं, फिर दबल कर देते हैं, दस लाक रुपे सबसे पहले कहा गया, जिनको भी मर्तिव हुई, उनके घरों तक सरकार में पहुँचाए, उनके घरों का विशे पहली बार आया, सरकार ने बड़ी संव से करती है, तो मुकेश राजपुजी उसकी प्रसंसा कीजिए, उसकी नेंदा मत कीजिए. जो सरकार है, जो हमारी माता पिता है, उन माता पिता की रिप्रेजेंटेटिव के तौर पे आप बैठे हैं, बिल्कुल जब आप मुआफ़ा देने की बात करते हैं, तो जो आप ब आरे लगते हैं या प्रैशर बनता है तब आप मुआफ़ा के दूग ना कर दें तो पहले क्यों नहीं आप इस तरीके की चीजे ने को देते हैं कि सवाल ही ना उठेए आपकी मंच्छाबर देखें, लोक तंतर में ये कभी नहीं हो सकता कि सवाल नहीं उठें, और लोक तंतर है यह अनुचीत प्रक्रिया नहीं है हर विशों के अंदोलन होने चाहिए आवाज उठनी चाहिए आवाज सामने आनी चाहिए और इसको अर्याणवी में सुनना हो तो हमारे यह कहते हैं मां भी दूज जब पिलाती है जब बच्चा शोर करता है यह जो बाते हैं यह ओपी ध हम कर दी सकते हैं जिसमें वापिस नहीं होते हैं और सरकार अंदोलन के सभी मुकद्बे वापिस करने के लिए पूरी तरह से खुले मन से काम कर रही है यह अब ओम परकाश धनकर जाट बोल रहा है ने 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 ठीक है आप भी तीन तरीके के व्याद दे रहे हो मैं बिलक सरकार के अंदोलन के मुकद्में हैं सरकार सभी अंदोलन के मुकद्मों को वापिस लेने के लिए पूरी तरह से सवेदन सील है और प्रकरिया के तैत उस रास्ते पर आगे वट रही है दूसरे प्रकार के मुकद्में हैं जिनके पर दूसरी बार बताना अच्छी बात है ज जाट भाई जो हैं हमारे वो भी अच्छकल इसी तरह से कई कैटेगिरीज में विभाजित हो गए हैं, एक जाट वो हैं जो यश्पाल मलिक गुट के साथ मिलकर धरना परदर्शन कर रहे हैं, एक जाट वो हैं जो मुख्यमंत्री से आकर बादचित करते हैं, एक जाट वो हैं जो भारतिय जनता पारिटी के जो जाट नेता हैं उनके टच में हैं, एक जाट वो हैं जो ओम प्रकास चोटाला या उनके परिवार के लोगों के टच में हैं, एक जाट की कैटेगिरीज वो है जो हुद्दा साथ के साथ चलते हैं, इतनी सारी कैटेगिरीज बन गई हैं, क कि समझ में नहीं आ रहा आपको भी नहीं आ रहा होगा. कि असली जाट नेता कौन है अबकि हर्याना कि बात करें, यह Cabinet Minister से बात नहीं कर रहा हूं मैं फिर से एक जाट समूद आए के प्रतिनायदी से कर रहा हूं जाट पूरी तरह से लोकतांत्रिक समाज है और लोकतांत्र में जिस परकार से बिन बिन परकार की धारा ही चलती है सारी धाराओं को समझते हुए काम करता है और इसलिए उसकी इस लोकतांत्रिक वेल्यू की आपने सरहना करनी चाहिए हैं वो किसी एक दारा में विचार करने वाला नहीं है तो समझता है समझता है। समझता बहुत बहुत तो बहुत मुझिल होती है। आप जिन लोगों को बुलाते हो बात्चीत करने के लिए, वो ना धरने पे होते हैं, ना परदर्शन पे होते हैं, वो आते हैं, आपके पास आते हैं, मुकेस राजपुची, चाय नाश्ता करते हैं, निकल जाते हैं, और पीछे, जो दूसरे जाड़ भाई बैठे हैं, वो अ है है कि यह एक वेक्ति फेलर इंग खुलोइंग है सबके लोग अपने साथ है और जो आरक्षन का अंदोलन चलाते रहें ये परिवार है इसमें चार लोग शानते हैं और पांचवां गुस्से हैं आप उन चार लोगों को तो पगड़ लेते हो और पांचवां पीछे से कारेकर बजा लेता है ऐसे कैसे कर रहे हुआ उनके साथ कौन बात नहीं कर रहा हु अब ही जो आंदोलन चल रहा इसको क्ल लीड कर रहा जी लगाता सरकार ने वारता के दौर खूले रखे लगाता सतरा फरवरी को भी बात की थी उनिस फरवरी को घटना होती है सतरा फरवरी को मुक्र मंत्रे का घर पूरे जाटनेता हूँ से भरा हुआ था सरकार की ओपनने, सरकार का खुला, वोई जाटने था जब अपने खिकाने पर पहुँचे तब कहते हैं जी हमारा तो इनसे कोई तालुक नहीं है, हमारे लोग नहीं बैठे हैं आप सरकार की परसंसा कीजिए कि सरकार ने कितने खुले मन के साथ, संवेधन सीलता के साथ, ओमपरकाज धनकड मैयर जाते हैं, ओमपरकाज धनकड सापला जाते हैं, ओमपरकाज धनकड राजनाथ के घर पर जाकर जोड़ी फैलाते हैं, ओमपरकाज धनकड बड़ी करते हैं पिशले साल हम कह रहे हैं आपने बहुत महनत की जो दूसरे जाट प्रतिनीदी हमारे यहां पर मंत्री मंडल में उन्होंने बहुत महनत की लेकिन उस महनत का नतीजा निकला निए अब हम 2017 की बात करते हैं इंदेनों की बात करते हैं अब जब आपके प्रेजिडेंट कि क्या हो रहा है कि संगटन का काम मातरी पित्री भाव का है इसलिए कोई नाराज हो तो भी कोई दिक्कत नी है सुभास ब्राडा जाते हैं कमेटी इतनी हाई पाउर कमेटी इससे पहले के भी शंदोलन के आपने देखी थी इसमें एक मिनिट जो वह मांग कर रहे हैं जार्व सरकार का हॉम सेक्रेटरी बात करने के जाता है सरकार के बड़े से बड़े अफसर जाते हैं इसकी प्रसंसा आखरी सवाल मेरा यह है कि जो कमेटी आप वहां पर भेजते हैं क्या उनके पास ऐसी पावर है निश्चित रूप से वह जो मांग है उन पर निरने ले सके अरे भ सब्सक्राइब कंजूसी कर रहे हैं जो जन्ता आपको देख रही है जिन्होंने आपको चुनके बेज़ा है जो उनके जहन में सवाल है वो सवाल पूछना हमारा काम सवाल करना है सारा मेडिया सत्यानवेसी है उसकी आधारी यही है खबर वही जो सत्य हो इसलिए आपका काम सत्य को उजादर करना है वो करिए तो सत्य यह है कि आज भी आपके इतने प्रयासों के बावजूद जो जाट समूदाय है वो धरने पर बैठा है उसकी संख्या कम होने की बजाए लगातार बढ़ती जा रही है दो मार्च को फिर उन्होंने कॉल दी है उसके बाद वो दिल्ली को ट्रॉली से रोकने की बात क सरकार अभी भी जो आप हाई पावर कमेटी आप बता रहे हैं उसके इलावा कोई जादा प्रयास करती नजर नहीं आ रही है पिछले साल की तरह सरकार ने अपना बेष्ट दे दिया सरकार ने अपना बेष्ट दे दिया गाहिलों को मौवजा सरकार ने अपना बेष्ट दे दिया नोकरियां सुरू करके सरकार ने अपना बेष्ट दे दिया उसको पर रोकिये मतना यह वो रास्ता है चले तो चलेगा तो पहुँचेगा जो चलेगे वो मंजिल पे पहुँचेंगे तो इसलिए चले दो आगे बढ़ने दो सरकार ने कहा कि हम अंदोल के सभी मुकद में वापिस लेने को त्यार हैं सरकार अपना बेश्ट दे रही है मैं सरकार की इस बात के लिए मनहोर लाल जी की प्रसंसा कर रहा हूँ कि वो अपना बेश्ट दे रहे हैं जो नहीं कर सकते वही रुके हैं और ये नेतरतों को भी समझाए और अधिकतर मांगे ऐसी जिसमें कुछ नहीं कर सकते यह समाज को भी समझना होगा जिसमें नहीं कर सकते वहाँ लिमीटेशन्स है मरियादा है प्रदेश सरकार की भी मरियादा है A.G. साब ने जो सबस्टी कण दिया है कि भी सब तरह से कानूनी राये लेकर समझ कर किया है कि हम जो है CBI के केसेज को वापिस लेने की प्रदेश सरकार की स्तीती नहीं है वो नहीं ले सकती यह कानूनन चीजे इस प्रकार की है जो व्यक्तिगत किये हुए मुकदमे हैं वो व्यक्तिगत लोगों के सामने समाज पहली भी जाता रहा है पंचायती तोर पर जाता रहा है जो दिल की बाते हैं और जो सची बाते हैं वो आपको हमने कहने का अफसर दिया और आपने खुल के का अब यह जनता है जनता यह फैसला करेगी कि ओपी धनकर साब जब मनिस्टर के तौर पर बोल रहे हैं तो इनकी लिमिटेशन्स क्या हैं हमने आपके सवाल या कहिए जो इनसे पूछे उनका कितनी इमानदारी से इनोंने जवाब दिया और कहां-कहां मिनिस्टर हावी हो गया कहां-कहां जाटनेता हावी हुआ इसका फैसला हमेशे की तरह आप करेंगे आप चक्रव्यू कारिकरम में आए हमसे बातचीत की आपका तहे दिल से हम शुक्रियादा करते हैं पहराल आपके हिमत जाइए बने रही हमारे साथ क्योंकि चक्रव्यू के बाद भी एटीवी हर्याना हिमाचल परदेश पर खबरों का सिलसला बदस्तूर जारी है